Gujarat માં પચીસ વર્ષથી સત્તાથી વિમુખ કોંગ્રેસને સત્તા પર લાવવા હાઈકમાન્ડે રઘુ શર્માની પ્રભારી તરીકે નિમણૂક કરી છે. પ્રભારી બન્યા બાદ સિનિયર નેતાઓ સાથે વન ટુ વન બેઠક પણ શરૂ કરી છે. ત્યારે તેમણે અમારા સંવાદદાતા સાથે ખાસવાતચીત કરી હતી. તેમણે જણાવ્યું હતું કે આગામી સમયમાં નવું સંગઠન બનશે, જેનું જેવું કામ તેવી જવાબદારી તેને સોંપવામાં આવશે. બૂથ લેવલ મજબૂત કરીને કોંગ્રેસ આગામી સમયમાં ચૂંટણીમાં જંપ લાવશે. તેમજ આમ આદમી પાર્ટીને ભાજપની બી ટીમ ગણાવીને સરકાર પર પ્રહાર કર્યા હતા.
Gujarat કોંગ્રેસના નવા પ્રભારી રઘુ શર્મા Gujarat ની મુલાકાતે છે. સિનિયર નેતાઓ સાથે વન ટુ વન બેઠક કરી રહ્યા છે. આપણી સાથે તેઓ જોડાયા છે, એમની સાથે વાત કરીશું. શર્માજી, महत्व की जवाबदारी Gujarat कांग्रेस को लेके शुरुआत कहां से करेंगे?
मेरे पार्टी के कार्यकर्ताओं से, जो हमारे सीनियर लीडर्स हैं, उनसे बातचीत कर रहा हूँ व्यक्ति से, और पूरी पार्टी को एकजुट किया जाएगा आने वाले समय में। सबको जिसकी जो जिम्मेदारी है उसको भी तय किया जाएगा, और नौजवान पीढ़ी हो चाहे बुजुर्ग हो, पुराने नेता हो चाहे नए नेता हो, सबको समन्वित रूप से एक करके और फिर लड़ाई की रणनीति बनाएंगे। और भारतीय जनता पार्टी की जो विफलताएं हैं, हम विपक्ष में हैं, हमारा फर्ज है कि वो जनता तक हम लेके जाएंगे। अल्टीमेटली तो प्रदेश की जनता ही माई बाप है, वही फैसला करती है, लेकिन हर बार मुख्य मुद्दों से ध्यान बीजेपी हटा देती है, धार्मिक मुद्दे प्रमुख हो जाते हैं और Gujarat के विकास पे चर्चा ही नहीं होने देती है और लोग भावावेश में वोट दे देते हैं। ये 26 साल से यहाँ चलता आया है। मैं नहीं कहता कि यहाँ विकास नहीं हुआ है, लेकिन विकास के जो पैरामीटर्स हैं मेरी नज़र में वो हैं कि प्रदेश की बेरोज़गारी, उसकी क्या स्थिति है आज, उसको 25 साल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कितना कम किया है, आगे उनका एक्शन प्लान सामने आना चाहिए। बेरोज़गारी, उसके बाद महंगाई, क्योंकि मोदी जी जब दिल्ली में सरकार में आए तो स्लोगन दिया था बहुत हो गई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। लोगों ने दो बार इसी नारे पे उनको सरकार में बैठाया। आज हालात क्या है महंगाई के, पेट्रोल कहाँ है, डीजल कहाँ है, रसोई गैस के दाम कहाँ है। 400 रुपये 7 साल पहले जब कांग्रेस की सरकार थी, 400 रुपये में गैस का सिलेंडर मिल रहा है, आज 900 के पार, 900 और 1000 के बीच में। डीजल और पेट्रोल की हालत क्या है, सौ का सौ से ऊपर चले गए दोनों। और जिस ढंग से महंगाई बढ़ी है देश के अंदर, आज किसान आत्महत्या कर रहा है एक साल से 3 काले कानूनों को लेके और सड़कों के ऊपर बैठा है।
यहाँ पे कानून और व्यवस्था की स्थिति क्या है? अगर ये मॉडल गवर्नेंस स्टेट है तो फिर एक लाख पिचहत्तर हज़ार करोड़ की हेरोइन जो पोर्ट पे पकड़ी गई, उसका सच प्रदेश की जनता को क्यों नहीं बता रहे? किसके लिए लाई थी वो? किसकी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे थे उससे? नौजवान पीढ़ी को किधर धकेलना चाह रहे हैं ये लोग? तीसरी चीज़ कि यहाँ पे आम आदमी की जो ज़रूरत होती है वो अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे, अच्छी चिकित्सा हो। आज महामारी का दौर चल रहा है, सदी की भीषणतम महामारी कोविड नाइन्टीन चल रही है, सैकड़ों लोगों की ज़िंदगी चली गई इलाज के अभाव में यहाँ। क्यों? सब निजीकरण किया, निजी अस्पताल तो बढ़िया बन गए, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर के अस्पताल कहाँ है? तो लोग जिनके पास पैसा नहीं था उन लोगों को कितनी परेशानी का सामना करना पड़ा। आज वही हालत शिक्षा में हो रही है। आप प्राइवेट स्कूल खोले जा रहे हो, उनमें फीस इतनी है कि बच्चों को पढ़ा नहीं सकते। तो सरकारी क्षेत्र के स्कूलों का, सरकारी क्षेत्र के अस्पतालों का क्या हाल है वो हमसे और प्रदेश की जनता से छुपा हुआ नहीं है। हम पड़ोस में बैठे हुए हैं वहाँ। हमारे यहाँ दवा, निःशुल्क दवा योजना है, एक रुपया किसी भी दवाई का किसी राजस्थान के रहने वाले व्यक्ति को नहीं लगता है। सारी जांच हमारी निःशुल्क है वहाँ पे, और पाँच लाख तक का बीमा कवरेज, अगर किसी की गंभीर बीमारी हो गई, सर्जरी करानी है, पाँच लाख तक का बीमा कवरेज राजस्थान के हर नागरिक को हमने दिया है। यहाँ क्या क्या हो गया? अगर ये मॉडल है गवर्नेंस का Gujarat, तो फिर हेल्थ सेक्टर में यहाँ क्या काम हुआ जो गरीब के काम आ सके? शिक्षा के क्षेत्र में क्या काम हुआ जो गरीब के काम आ सके? महंगाई को कम करने का क्या प्रयास हुआ? बेरोजगारी को दूर करने के पच्चीस साल में क्या प्रयास किए बीजेपी ने? ये तो सवाल नौजवान पूछेगा कि नहीं पूछेगा? और किसानों के बारे में उनकी दुर्दशा पे इन्होंने बहुत बोला था, इन्होंने क्या किया है ये बताएं।
मुद्दे आपके पास बहुत है। 2017 से बात करें तो कांग्रेस का जो परफॉर्मेंस है गिरता जा रहा है, जो रिजल्ट है वो विपरीत आ रहे हैं। तो कैसे ऐसे मुद्दे आपको लगते हैं कि जिस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए?
देखिए, दुर्भाग्य से देश में भारतीय जनता पार्टी को ये आदत लग गई है कि जब भी चुनाव होंगे आप धार्मिक भावनाएं भड़काएंगे, कभी मंदिर के नाम पे, कभी धार्मिक भावनाओं को भड़काने के लिए। जैसे हम तो धर्म के विरोधी हों और वो धर्म के पक्षधर हों, लेकिन वो सिर्फ चुनाव के समय ऐसा माहौल बनाते ही बीजेपी कि सारे जो प्रमुख मुद्दे हैं वो तो साइड में रह जाते हैं, असली मुद्दा हिंदू मुस्लिम कर देते हैं। ये लगातार हो रहा है इस देश के अंदर, इस राज्य में भी हो रहा है। तो ये कब तक चलेगा? इससे हमारा विकास पिछड़ता है। पिछली बार तो हमने कहा था विकास पागल हो गया, इस बार तो विकास है ही नहीं, तो हम विकास पागल हो गया अब भी नहीं कह सकते। आज चार साल जिन लोगों ने सरकार चलाई, मुख्यमंत्री के रूप में, उप मुख्यमंत्री के रूप में, सरकार के कैबिना मंत्री के रूप में, मंत्री के रूप में। आज अचानक चार साल बाद उनको हटाने की ज़रूरत क्या पड़ी थी? और हटाने के बाद आप कह रहे हो ये हमारा बोल्ड डिसीजन है। मैं कहता हूँ ये तो कायरतापूर्ण निर्णय है। आपको बताना पड़ेगा कि चार साल इन लोगों ने किया क्या है। अगर ये चार साल अच्छी सरकार नहीं चला पाए तो जिम्मेदारी लेनी चाहिए बीजेपी को कि हमें प्रदेश की जनता माफ़ करे कि ये लोग अच्छी सरकार नहीं दे पाए, इस बात की हम क्षमा मांगते हैं और अब नई टीम दे रहे हैं जो काम बेहतर करेगी। आप तो अपनी पीठ थपथपा रहे हो गुनाह करने के बाद भी, और इनमें से कितने लोगों पे किस किस तरह के आरोप हैं, इनका भी खुलासा बीजेपी को करना चाहिए, तभी बदलाव किया।
अ, सर, अ, लोकल बॉडी के जो भी चुनाव हुए, हमने देखा कि सिर्फ भाजपा नहीं पर आम आदमी पार्टी और जो अ, ओवैसी की पार्टी है उसने वोट शेयर जो तोड़े, आपके कमिटेड वोटर को भी तोड़ा है, तो उसके लिए क्या खास स्ट्रेटजी रहेगी आपकी?
और रणनीति हम बनाएंगे, क्योंकि जनता में इनको एक्सपोज करेंगे कि ये आए क्यों हैं। आप खुद सवाल ये कर रहे हैं कि ये कांग्रेस का वोट तोड़ने आए हैं, बीजेपी को फायदा पहुंचाने आए हैं। यही काम ये हर राज्य में कर रहे हैं, जहां भी जा रहे हैं। एक तरफ धार्मिक पोलराइजेशन कर रही है बीजेपी, दूसरी तरफ अपनी ये जो बी टीम है उसको भेज रही है ताकि कांग्रेस के वोटों को ये डिवाइड कर सके। जो अंग्रेजों की पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल, वो मेरे को लगता है बीजेपी ने अपना ली है।
तो सर, अ, बात करेंगे अभी अ, प्रेसिडेंट की। Gujarat कांग्रेस के अमित चावड़ा और सीएलपी लीडर ने अ, इस्तीफा तो दे दिया है, तो कितने अ, समय में नया संगठन बनेगा, कैसे काम करेंगे?
बहुत जल्दी आपको Gujarat में कांग्रेस का पूरा ढांचा, जिसमें हमारे प्रदेश अध्यक्ष, सीएलपी लीडर और पूरी कार्यकारिणी, जिलों में, ब्लॉक में पूरा कांग्रेस का संगठन का ढांचा हम खड़ा करेंगे और हर आदमी की जिम्मेदारी सुनिश्चित की जाएगी, क्योंकि कोई पद पे रहे या नहीं रहे ये बड़ी चीज़ नहीं है, पर वो कांग्रेस का जिम्मेदार आदमी तो है ही है। वो तो पार्टी रहेगी और पार्टी की सरकार बनेगी तो हर आदमी की अहमियत है।
2022 के लिए जितने भी आपके विधायक हैं उनको खास क्या सूचना रहेगी, कैसे काम करना है, क्योंकि अ, लड़ाई बहुत लंबी है।
देखिए, लड़ाई तो लड़ाई ही होती है और जब तक कांग्रेस सड़कों पर नहीं लड़ेगी और जनता के मुद्दों को सामने रख के नहीं लड़ेगी तब तक लड़ाई जीतना बहुत मुश्किल काम होता है। लेकिन ये मुश्किल रास्ता ही कांग्रेस हमेशा अपनाती रही है। हमने बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, कांग्रेस कभी सत्ता में भी रही है, कभी बाहर भी रही है। आज़ादी का आंदोलन लड़ने वाली पार्टी है, इनसे भी लड़ेंगे।
लड़ेंगे, कामयाब भी होंगे। हमेशा एक सी स्थिति नहीं रहती है। Gujarat में भी बदलाव होगा, देश में भी बदलाव होगा।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। તો આ હતા રઘુ શર્મા. ખાસ કરીને જે પ્રકારથી બે હજાર બાવીસની ચૂંટણી આવી રહી છે તેને લઈને કોંગ્રેસ જે છે તે રોડ ઉપર આવશે અને જે મુદ્દા છે તે ઉઠાવશે અને જીતનો વિશ્વાસ તેઓ વ્યક્ત કરી રહ્યા છે. કેમેરામેન મેહુલ સોલંકીની સાથે બિરેન જાદવ, અમદાવાદ.
તો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર. વધુ સમાચારો માટે જોતા રહો Nirmana News. નમસ્કાર.